Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Bharat is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे मशहूर पत्रकार Arzoo kazmi जी को और उनके स्पेशल गेस्ट होंगे Sajid Tarar साहब, जो कि एक जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट हैं। और खास बात यह है कि हाल ही में वो भी हमारे प्यारे देश Bharat का विजिट करके गए हैं। तो आइए जानते हैं उनका एक्सपीरियंस कैसा रहा और हमारे प्यारे देश Bharat और भारतीयों के बारे में वो क्या विचार रखते हैं। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए ऐसे लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.
जरा इस खबर को जरा आप खुद देख लें। 4.8 किलोमीटर दरिया के नीचे से उन्होंने कलकत्ता और हावड़ा एक जगह है जो कलकत्ता के साथ इंडस्ट्रियल जगह है, उन्होंने उसको जोड़ा है दरिया के नीचे से, क्योंकि ट्रैफिक बहुत ज्यादा थी। 4.8 किलोमीटर की टनल 9 किलोमीटर दरिया के नीचे से जाके बनाई है और बनाई सिर्फ छियासठ दिनों में। कमाल ये छियासठ दिनों में बनाई। अब दूसरी सुन ले बात, मैं India के अंदर मौजूद था तो गुजरात के अंदर उन्होंने सेमी कंडक्टर ताइवान की मदद से 10 बिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट वहां पे लगाया है। खूबसूरती उसकी ये होगी कि 100 डे के अंदर वो ऑपरेशनल हो जाएगा, एक 100 डे के अंदर। तो आरजू, मैं ये ऐसे नहीं कह रहा, ये मैं हवा में नहीं छोड़ रहा हूं कि sun will be rising from Bharat।
बिल्कुल। हुँ।
मैं इसका इसका भी कह रहा हूं, इसका पहले मैं चाइना का भी कई दफा साथ शामिल करता था, लेकिन इस वक्त उनकी इकानमी बहुत स्लगिश है, हालात उनके खराब हैं, कोविड के बाद उनके हालात ठीक नहीं है। लेकिन आपको मैंने जिस तरह पहले बताया था कि ये मेरे मेरी इंफॉर्मेशन नहीं है, आईएमएफ ने कहा है कि तीसरे क्वार्टर में Bharat की जो इकानमी है उसने 8.4% ग्रोथ की है, और उसके बाद जापान की 0.9% पे है, अमेरिका की 2.1% पे है, फ्रांस की 1% पे है, यूके की 0.06% पे, और जर्मनी नेगेटिव है, नेगेटिव 0.05% पे है। तो आप खुद आज अंदाजा लगाएं कि सन कहां से राइज कर रहा है, ये खुद सोचना होगा आपको। और दूसरा, आज आगे चलते हैं, आपके आपने असेंबली की बात की है कि नए वजीर आजम आ गए हैं, नए मैं तो नहीं समझता हूं पुराने ही हैं, नहीं वो कहते हैं पुरानी शराब नई बोतल डाल दी आपने। ये नई असेंबली क्या है? चार साबिक वजीर आजम इसमें आज आए हैं, चार साबिक स्पीकर इसमें आए हैं, तीन साबिक सदर इसमें आए हैं, एक सदर का दामाद आया है, तीन साबिक सदूर के पोते आए हैं, एक साबिक साबिक सदर का नवासा आया है। ये आपकी असेंबली।
बिल्कुल।
ये इलेक्टेबल्स
लेकिन सर आते के साथ ही जो फर्स्ट स्पीच दी है उन्होंने प्राइम मिनिस्टर ने, शहबाज शरीफ साहब ने, वो भी कुछ अजीब ही थी। वो बता रहे थे कि सबकी तनख्वाहें कर्जे से दे रहे हैं और साथ ही उन्होंने भारत के ऊपर भी उल्टे सीधे स्टेटमेंट दे दिए।
नहीं, वो क्या एक नहीं, एक घंटा बीस मिनट की तकरीर को तकरीर तो नहीं ना इसको कहते हैं, ठीक कौन सी तकरीर? कानों में टूटियां लगा के जितना उन्होंने शोर डाला है दूसरी साइड पे, ये कौन इसको तकरीर कहता है, ये कौन इसको फ्यूचर कहता है, क्या होगा? मुझे मेरा आरजू, मैंने शायद पिछले सेगमेंट में भी आपको बताया था, आपकी स्टेट इतनी कमजोर हो चुकी है कि इस असेंबली के बाहर एक और असेंबली लगा करेगी, पंजाब के अंदर पंजाब की असेंबली के बाहर एक दूसरी असेंबली लगा करेगी टेंट के नीचे।
हम्म।
आपका हर इस वक्त पीटीआई का बच्चा जाके पेशावर हाई कोर्ट से रिलीफ ले रहा है। पहले लाहौर लाहौर हाई कोर्ट भट्टी साहब वहां से उनको वो रिलीफ देते थे। ये क्या मजाक है, क्या स्टोरी है, मेरी समझ से बाहर। इस तरह कंट्री चलते हैं जिस तरह आप चला रहे हैं। आप खुद कभी, मैं मैं आपके 250 मिलियन पाकिस्तानियों से गुजारिश करना चाहूंगा, आंखें बंद करके दो मिनट के लिए सोचें, क्या आपने वाकई pakistan बनाया है? क्या इसी चीज का नाम pakistan है? जो बार बार आप कहते हैं pakistan का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, इस्लाम का नाम क्यों बदनाम करते हो? करप्ट तरीन कंट्री है आपका, दुनिया में सबसे करप्ट कंट्री pakistan है, क्यों इस्लाम का नाम बदनाम करते हो? ये छोड़ दो ये बातें कर, या करप्शन कर लो या फिर ये लफ्ज इस्तेमाल कर लो, एक साइड पे तो आओ। लेकिन ये कि आप ये नहीं कर रहे हैं बिल्कुल। आप आप इस वक्त अगर देखा जाए तो दुख ये है, मायूस इसलिए हूं, एक तो अमेरिका को मैं डूबते देख रहा हूं यहां, ये तरक्की करना इन्होंने कह दिया हमने तरक्की नहीं करी। और शायद ये अगर देखा जाए आरजू, अगर हिस्टोरिकली आप पढ़ें तो देखें पूरे एक साइकिल इनका पूरा हो चुका है। कभी रोम भी एक सुपर पावर था, आज नहीं है, आज नहीं है। कभी ब्रिटिश बहुत बड़ी एक, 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 एक सल्तनत थी, आज नहीं है। अमेरिका का मेरा ख्याल अब टाइम पूरा हो चुका है, क्योंकि अब ये खुद चाहते हैं, अब इनको ओबामा ने जो इनको एक डोज दे दी है कि you have been running the world for so long, अब आप बिल्कुल रिलैक्स कर जाओ, आप बिल्कुल मरवाना पियो, चुप करके बैठ जाओ, तो रिलैक्स करो। अब ये रिलैक्स कर रहे हैं, इनके बच्चे पढ़ना छोड़ दिया उन्होंने, कोई गोरा काला यहाँ पे नहीं पढ़ रहा है। जो आखिरी खबर आपको मैं बताना चाहूंगा, मायूस क्यों हुआ था, मैं जहाज के अंदर बैठा न्यूज देख रहा था, पढ़ रहा था, जिस शहर में मैं रहता हूं, जिस शहर में मैं बैठा हूं, फॉक्स के ऊपर गूगल करके आप पढ़ सकते हैं, ग्यारह साल का एक बच्चा है, उसने सतारह गाड़ियां चोरी की, सेवनटीन गाड़ियां, ग्यारह साल के बच्चे, जुवेनाइल, और उसको छोड़ दिया जाता है और वो गाड़ियां मुसलसल चोरी कर रहा है, रॉबरीज में इन्वॉल्व है, ग्यारह साल का बच्चा। जिस कौम के ग्यारह ग्यारह साल के बच्चे जिनको गाड़ी चलाना नहीं आती, उसको ये पता है गाड़ी खोल के चोरी किस तरह करनी, और उसको कोई सजा जजा नहीं।
और छोड़ भी दिया उसको। हम्म।
एक लाख सत्तावन हजार हिस्पैनिक जो है इस वक्त उन्होंने मैनहट्टन को, टाइम स्क्वायर को यरगमाल बना रखा है। अमेरिका के अमेरिका के खिलाफ कई ममालिक इस वक्त ट्रैवल एडवाइजरी दे रहे हैं अपने सिटीजन्स को कि प्लीज न्यूयॉर्क मत जाए, वहां पे वो टूरिस्टों को गोलियां मार रहे हैं। ये हालात है इस वक्त। फिर तरक्की किस तरह करेंगे ये? किस तरह तरक्की करेंगे? और मैं मैं अभी भारत से होके आया हूं, मैं, मैं आपको मैं हकीकतन बताता हूं, मैं पहले भी कई दफा गया हूं, इस दफा भी गया हूं, मैंने कोई पुलिस का नाका कहीं नहीं देखा। चार या छह स्टेटों में मुख्तलिफ शहरों मैंने पुलिस को हरासा करते नहीं देखा किसी। आप देख लें आपके अंदर क्या हालात है। आप जिस शहर में बैठी हैं हर पांच मिनट पांच मिनट हर पांच माइल के बाद आपके आपके गाड़ी का ट्रंक खोला जाता है, कहते हैं खोले आप कहाँ से हैं, कहाँ जा रहे हैं, जिस तरह वार जोन में घूम रहे हैं।
बिल्कुल, हुँ। हुँ।
तरक्की किस तरह होगी, किस तरह तरक्की होगी जब आप बिल्कुल इस तरह घूम रहे हो कि आप इस गाजा के अंदर, गाजा में और आप में क्या फर्क है भाई? हर पांच मिनट के बाद मैं आपको बताता हूं कि मैं pakistan अगर जाऊं तो आज मुझे सबसे ज्यादा डर आता है पुलिस से और जजों से कि मुझे उठा के किसी पुलिस वाला को ले जाएगा, किसी ऐसी जगह पे जाके फेंक देगा जहां ना चाबी नहीं मिलेगी।
हुँ।
तरक्की किस तरह होगी? कहते हैं बाहर से आके पैसे लगाओ, इन्वेस्टमेंट करें, जो लोकल इन्वेस्टमेंट है सारे भाग, मलक रियाज कहाँ बैठा, भाग गया बेचारा जान बचा के।
हुँ।
तो आरजू ये देखें, जब तक मैं समझता हूं मोदी साहब ने भारत को सबसे बड़ा जो तोहफा दिया है वो नेशनलिज्म का दिया है, सबसे बड़ा तोहफा। नेशनलिज्म के बगैर nations cannot survive without nationalism. पता नहीं आपको इस बात की समझ नहीं आ रही क्या वजह है, क्यों आप आपका बच्चा पैदा होता है पहले दिन ही लंदन के ख्वाब देखने शुरू कर देता है।
बिल्कुल।
देख लें आज मैं जिन स, आप मैं, मैं आपसे आज आपके इस प्रोग्राम के की वजह से 250 मिलियन लोगों से क्वेश्चन पूछना चाहता हूं। भारत से नफरत करते हो, मान लिया बात नफरत करते हो, मुझे यह बताओ कि कितने भारत के वजीर आजम जो है लंदन में सेटल है, मुझे यह बताओ उनके कितने साबिक जज इस वक्त लंदन में सेटल हैं या कनाडा में बैठे हैं, कितने आर्मी जर्नैल उनके बैठे हैं जो इस वक्त लंदन में है, ऑस्ट्रेलिया में है या आपके कनाडा में बैठे हैं, आपके कहां हैं?
हुँ।
ये क्वेश्चन है, ये पूछे ना जरा अपने आप से भाई, कहां जा रहे हैं आप? अभी अपनी डायरेक्शन देखो, किस डायरेक्शन में जा रहे हैं? मोदी साहब का कौन जानशीन है भाई आगे बताओ ना, हसीना वाजिद का आगे जानशीन कौन है?
बिल्कुल। हुँ।
और आप अपने देख लो, आप अपने हालात देखो जरा। तो ये इस तरह कौमें आपके देखें, मैं मुझे इन पे कोई, ये जो इलेक्टेबल है मुझे इन पे कोई गिला नहीं है, मुझे गिला ये है जो इनको लेकर आते हैं, जिन्होंने 2013 के इलेक्शन हाईजैक किए, जिन्होंने 2018 के इलेक्शन गलत कराए, जिन्होंने 2024 के इलेक्शन कराए, मुझे उन उनसे क्वेश्चन है ये कि
बिल्कुल ऐसे ही। सर असल गड़बड़ तो उन्होंने की है ना, असल ज़िम्मेदार तो वही है।
लेकिन आरजू पाकिस्तानी है ना, शाम को घरों में जाते उर्दू बोलते हैं ना, पासपोर्ट तो पाकिस्तानी उनके पास।
मगर सर उनकी फैमिलीज़ तो नहीं है ना यहाँ पे, ये तो वही लोग हैं जो सब बाहर जिन्होंने प्रॉपर्टी बना रखी है।
हाँ ये तो बात है, लेकिन ये कि हाँ यही तो मैं इसीलिए तो कहता हूँ pakistan के अंदर पाकिस्तानी मौजूद ही नहीं है, क्या करें? pakistan के अंदर पाकिस्तानी कोई नहीं है।
हुँ।
pakistan को कोई पाकिस्तानी बचाएगा और कौन बचाएगा? तो pakistan में पाकिस्तानी कोई नहीं, क्या करें? यही अलमिया है।
सर पावर नहीं है, पब्लिक के हाथ में तो कोई पावर नहीं है ना, यही लोग हैं बस।
बस इस तरह यहाँ लेबर कैंप है, 250 मिलियन लोगों का लेबर कैंप है। आईएमएफ से कर्जा लेके लंदन, टोरंटो, अमेरिका के खर्चे चलाए जाते हैं बच्चों के, और ये 250 मिलियन लोग हैं, ये उसके बिल देते हैं भाई।
हुँ। बिल्कुल।
अभी देखिएगा, अभी आठ आठ बिलियन जो लिया जा रहा है उसके बिल जब देने होंगे तो, तो महंगाई का तूफान आएगा, तो आपकी चीखें निकलेंगी, आप
बिल्कुल ऐसे ही है।
चीखें निकलेंगी, आंसू निकलेंगे आप। आठ बिलियन डॉलर, आठ बिलियन डॉलर,
बिल्कुल ऐ बिल्कुल।
और उसमें से pakistan उसमें से pakistan कुछ भी नहीं आएगा।
ले
और 250 मिलियन लोग जो है वो क्वेश्चन भी नहीं कर सकते कि वो 8 बिलियन डॉलर गया कहाँ। इस सितम ज़रीफी ये है।
लेकिन सर पब्लिक के हाथ में कुछ नहीं है, यही है कि ये लोगों को शायद कोई शर्म आ जाए या अगर अमेरिका का इतना बुरा हाल है, इनको पैसा देना बंद करें, फिर शायद ये कुछ काम-वाम करें, ऐसे तो कुछ नहीं होने वाला।
नहीं आरज़ू, नहीं आरज़ू, आपका क्या ख्याल है अमेरिकन आपके ऊपर आपके फूफी के बच्चे हैं जो आपको पैसे दे रहे हैं, रिश्तेदार हैं आपके, वो पैसे दे रहे हैं आपके, यूक्रेन को असला लेके आपसे दे रहे हैं। वो डील तो मैंने आपको बता दिया था, हो गई है
जी, जी।
कि यूक्रेन को सारा असला जो है आपने प्रोवाइड करना है।
हुँ।
अमेरिकन तो अमेरिकन तो अपने इंटरेस्ट के बगैर थप्पड़ नहीं मार, थूकते नहीं किसी के मुंह के ऊपर। ये इतने ये तो ये तो बहुत सेल्फिश लोग हैं अमेरिकन।
हुँ।
आप क्या समझते हैं आपको फ्री में पैसे दे रहे हैं?
बिल्कुल।
सवाल ही नहीं पैदा होता। आप गुर्दे लिख के देते हैं 250 मिलियन लोगों के आईएमएफ वालों को गुर्दे लिख के देते हैं। जरा उनकी किस्त लेट करके देखें, लिस्ट ले, उनकी लेट करें, देखते हैं वो क्या करते हैं आपके साथ।
बिल्कुल ऐसे। हुँ।
उनकी इस दफा 26 कंडीशंस थी, 25 आपने उसी वक्त साइन करके दे दिया था। एक एक कंडीशन इसलिए नहीं पूरी की थी क्योंकि असेंबली नहीं थी। असेंबली आज बन गई, शाम को वो भी साइन कर दी होगी आप। आपकी मजाल है आईएमएफ का आप, आ, उनके उनके आगे खड़े हो जाएं आप। सवाल आपके मालिक है वो,
बिल्कुल।
आप स्लेवरी में हैं। They are your own, they are your masters, masters. चलिए आरज़ू, लेकिन ये, ये वो अब अब आप कहते हैं ना, मेरा ख्याल है इस भयानक ड्रामे की आखिरी किस्त है, आखिरी किस्त में चल रहा है इस वक्त जो हालात चल रहे हैं आपके। आ, मेरा ख्याल है ज्यादा अरसा नहीं चल जाएंगे, चलेंगे। मुर्शद जो है वो अंदर से बैठ के कहते हैं कि आग लगा के भस्म कर दिया जाएगा।
हुँ।
देखिए आप कितना अरसा निकालते हैं आप। मेरे ख्याल में this is the last segment of the the horror movie मेरे ख्याल।
बिल्कुल, लेकिन लेकिन सर कुछ बेहतर हो जाए, यही हमारी दुआ है कि लास्ट सेगमेंट है लेकिन कुछ बेहतरी हो जाए। देखते हैं क्या होता है। बहुत।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Arzoo kazmi जी और Sajid Tarar साहब का ये पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा और ये वीडियो आपको काफी इंटरेस्टिंग लगी होगी, जहां पे Sajid Tarar साहब ने अपना पूरा पर्सनल Experience share किया हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में, भारतीयों के साथ उनको कैसा लगा और खासकर Bharat की तरक्की देके Sajid Tarar साहब काफी ज्यादा इंप्रेस नजर आए और खासकर उन्होंने Bharat के माहौल के बारे में भी बात की। तो आशा करता हूं वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे like और share जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर channel पर नए हैं तो channel को subscribe कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.